नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रीना तलवावर और आप देख रहे हैं First By TV अनुछे ती 370 और 25 से को जम्म कश्मीर से हटा आना इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर बन चुका है आज सुबस आड़े 9 बजोई संसद भवन में मीटिंग बुलाई गई जिसमें ग्रह मंत्रिया में शाहा ने संकल्प पेश किया इस दोरान संसद में हंगामा भी मच गया शाहा ने जम्म कश्मीर में 10 प्रतीशत आरक्षन संशोधन पर भी बिल पेश किया है संकल्प में लिखा था कि जम्म कश्मीर से अनुछे 370 को हटाया जाए और 370 एक ही लागू हो अब तक कि सबसे बड़ी खबर काफी अंगामे के बाद जम्म कश्मीर पर तीन बड़े पैसले लिए गए है पहला राश्पती ने 370 एक को मंजूरी दे दी है दूसरा लदाग को जम्म कश्मीर से अलग किया गया है और तीसरे पर जम्म कश्मीर को केंदर शासित प्रदेश होने का दरज़ा दिया गया सुबस से आड़े 11 बजे 370 एक को मंजूरी मिल गए बहुती मशक्कत के बाद कश्मीर को अब 72 सालों के बाद 370 से आजादी मिली है मोधी सरकार के से अतिहासिक पैसले पर जनता जश्न मना रही है इस पर महबूबा मुफ्ती का कहना है कि आज का दिन सबसे काला दिन है और इससे विराशकारी परिणाम होंगे कई लोगों का कहना है कि बीजेपी ने समविदान की हत्या करती है यहां तक कि विपक्षी दलों की सांसद राज्यसबा में जमीन पर बैठ गए शाह का कहना है कि 370 जम कश्मीर से बहुत पहले हटा देनी चाहिए थी मगर यह फैसला मोधी सरकार ही ले सकती थी शाह के इस कदम पर विपक्षियों ने आवाज उठाई और कहा लोग तंत्र की हत्या नहीं चलेगी यह नारे पूरी राज्यसबा में गोंजुठे बताया जो आ रहे कि साथ अगस्कु प्रधान मंत्री देश को संबोधित कर सकते हैं इसी के साथ सर्वदल्य बैठक बुला सकते हैं और कई राज्यों के मुख्य मंत्रियों से मुलाकात भी कर सकते हैं पिलाल मोधी सरकार के अतिहास से पैसले पर देश की जनता काफी खुश नजर आ रही है आपको इस मसले से कितनी खुशी है कॉमन बॉक्स में लिखकर जरूर बताई नमस्कार